Welcome back to my channel Pinky's Cooking Pathshala में आपका स्वागत है और आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ सुपर हेल्दी और झटपट बनने वाला नाश्ता उपमा वेजीज से भरपूर सुपर सॉफ्ट। तो चलिए देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। यहाँ पे सबसे पहले एक कटोरी में सूजी ले रही हूँ, रवा भी जिसे कहते हैं। हम इसको अब धीमी धीमी आंच पे अच्छे से भून लेंगे। शुरू में आप जो गैस का फ्लेम है इसे मीडियम रख सकते हैं, बट उसके बाद जैसे ही सूजी का कलर चेंज होने लगे आप गैस का फ्लेम एकदम धीमा कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी जलने लगता है। तो इसे कंटिन्यूसली आप चलाते रहिए और पकाइए। तो देखिए यहाँ पे जो कलर है सूजी का ये चेंज होने लगा है। देखिए तो यहाँ पे आपको चलाते रहना, इसको कंटिन्यूसली चलाते रहिए, नहीं तो जो सूजी है जल सकती है। तो जो कलर है आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है। तो इसे दो मिनट में और पकाऊँगी, पाँच से सात मिनट लगते हैं इस रवे को भुनने में। तो देखिए आप भी देख पा रहे होंगे ये हल्का सा गोल्डन होने लगा है। तो अब मैं इसको निकालूंगी, बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में तेल ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच तेल लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले हम राई को पकने देंगे, उसके बाद ही हम ज़ीरा ऐड करेंगे। इसको अच्छे से चटकने दीजिए, नहीं तो कड़वा कड़वा लगेगा, टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो ये था टिप स्पेशल। अब राई ज़ीरा चटकने के बाद मैंने इसमें हरी प्याज और हरी मिर्च ऐड की है। आप चाहें तो नॉर्मल प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट जो हरी प्याज है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो आप ज़रूर से हरा प्याज इस्तेमाल करें। इसको हम दो मिनट तक कुक कर लेंगे। दो मिनट में ही मिर्ची और प्याज बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। इसके बाद मैं इसमें ढेर सारा करी पत्ता और एक बड़ा साइज़ का टमाटर ऐड करूँगी। टमाटर ज़्यादा ऐड कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही आधा चम्मच मैंने नमक ले लिया है। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। नमक ऐड करने से क्या होता है कि टमाटर जो है बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट हो जाता है। तो अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे टमाटर सॉफ्ट होने तक। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, टमाटर जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने पीस ऐड किए हैं, हरे मटर। आपको जो भी वेजिटेबल्स बच्चों को खिलाना है, आपको खाना है, ये इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे मटर ऐड की है, आप गाजर ऐड कर सकते हैं, बीन्स ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हमने भूना था सूजी, इसको भी मैंने ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो रेसिपी है नाश्ते के लिए एकदम परफेक्ट है, बहुत ही हेल्दी है और जल्दी से बन जाती है। और देखिए यहाँ पे मैं अभी इसमें ऐड कर रही हूँ डेढ़ ग्लास गर्म पानी। गर्म पानी ऐड करने से क्या होगा, जो आपका ये सूजी उपमा है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और झटपट पक जाएगा, एकदम फूल जाएगा। ये ट्रिक आप ज़रूर इस्तेमाल करके देखिएगा कि उबले हुए गर्म पानी से ये जो सूजी है, उपमा है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। अगर आप हलवा भी बना रहे हैं तो गर्म पानी का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास एक कटोरी सूजी में पानी ऐड किया है, तो प्रपोर्शन एकदम परफेक्ट है, ध्यान रखिएगा। तो गर्म पानी ऐड करने से क्या होगा, इसे बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा पकने में, झटपट तीन से चार मिनट आप इसे चलाते रहिए और ये जो डिलीशियस उपमा है ये रेडी है। मीडियम फ्लेम पे पकाइएगा, बहुत ही जल्दी पक जाता है। मैंने स्प्रिंग अनियंस ऐड किए हैं, हरे प्याज और ढेर सारा धनिया पत्ता। इसे हम दो मिनट तक और पकाएंगे। पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस पंद्रह मिनट में डिलीशियस हेल्दी सुपर टेस्टी नाश्ता एकदम रेडी हो जाता है। तो देखिए कितना सॉफ्ट और एकदम खिला खिला उपमा इस ट्रिक से बनाओगे तो बनेगा डिलीशियस उपमा, एकदम रेडी है। अगर आपने मुझे अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ ही में बेल बटन दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आते रहें और ऐसी टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे साथ आप बने रहें। तो अगर रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. प्यार से बनाइए, मज़े से खाइए। Thanks for watching, bye bye and take care.